जीप ने हाल ही में जीप कंपस के 2021 फेसलिफ्ट को लॉंच किया था और साथ उसके बाद कई अलग-अलब अपकमिंग कार्स की भी इंफोर्मेशन सामने आई है जिन में से एक जीप की सबसे छोटी SUV भी होने वाली है फिलाल तो इस छोटी SUV को जीप जुनियर नाम दिया गया है ये एक सबकॉंपक्ट SUV होगी जिसका मुकाबला इंडिया में सेग्मेंट में रुंड़ाई वैन्यू, किया सोनेट, टाटा नेक्सोन और न्यू रेनो काईगर, एंड मैगनाइट और विटारा ब्रेज़ा से होग अपकमिंग जीप जुनियर में बहुत सी चीज़े जैसे, इंजन और प्रेटफोर्म को अपने सिस्टर ब्रेंड, सिट्रोएन C21 से बोरो किया जाएगा, इसे सिट्रोएन C21 मोडल वाले ही कुमन मोडूल प्रेटफोर्म पर रेडि किया जाएगा, और इंजन के अगर बात पर आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं, इसमें मिलने वाले सबसे खास फीचर की, जो है इसका 4x4 सिस्टम, जी हाँ, इसमें गाड़ी के रियर के एक्सल पर एक E-Motor का यूज किया जाएगा, ताकि इसे 4x4 capabilities प्रोएड की जा सके, इसे ही सेगमेंट की first and only all wheel drive car बन ज जाए exterior design की, तो उसका front design आपको काफी हद तक Jeep Wagner की तरह लगेगा, इसमें आपको Jeep Wagner की तरह 7-slate grill merging with LED DRLs, LED projector headlamps and LED fog lamps मिलेंगे, इसी तरह इसकी rear profile भी एकदम fresh design के साथ आएगी, rear में इसमें आपको एक बड़ा rear bumper with silver skid plate, shark fin antenna, rear wiper and newly designed LED tail lamps देखने को मिलेंगे, जिनका design काफी अच्छा होने वाला है, roof में भी इसमें आपको full black color theme देखने को मिलेगी, इसके लावा इसके interior की बात की जाए तो इसका interior black color theme with piano accent finish के साथ आएगा, और features जैसे 9-inch touchscreen infotainment system, connected car technology और wireless charging जैसे और भी कई शांदार features के साथ इसे launch किया जाएगा, आखिर में अगर बात की जाए इ तो 2021 के end तक इसे unveil कर दिया जाएगा और जहां तक इसे 2022 के starting में launch भी कर दिया जाएगा, वहीं अगर जीप को इंडिया में एक successful product बनाना है, तो इसकी price को भी competitive रखना होगा, क्योंकि इंडिया में subcompact SUV cars की शुरुआत 5,5,5 लाग रुपेशे शुरू हो जाती है, तो दोस इसी के साथ टाटा, बाई बाई श्रबाखेर, मिलते हैं आपसे एक और नेक्स्ट इंटरस्टिंग वीडियो में